नमस्कार, आप सभी का हिंदू एनालिसिस के आज के सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं निर्मेश कुमार आज के हिंदू के एक एडिटोरियल का डिस्कशन करूंगा। देखेंगे उसमें हमारी अर्थव्यवस्था में जो स्टार्टअप्स हैं और ख़ास तौर पे जो Deep startups हैं उनकी ग्रोथ की स्टोरी क्या है भारत में और भविष्य उनका किस प्रकार है। तो पहले आइए एडिटोरियल पे एक नज़र डालते हैं कि एडिटोरियल किस बारे में बात कर रहा है। तो यहाँ पर मुदित नारायण जी और वरुण अग्रवाल जी, जो कि हमारे दो फास्ट इंडिया के हमारे फाउंडर हैं, उनके द्वारा यहाँ पर हमारा इस आर्टिकल को लिखा गया है, जहां पर इन्होंने इस बारे में चर्चा की है कि deep tech startup taking brave risk. तो ये डीप टेक स्टार्टअप क्या होते हैं और भारत में जो वर्तमान की हमारी जनरेशन है कैसे ये डीप टेक स्टार्टअप्स में हमारी फोकस कर रही है और इस रिस्की स्टार्टअप के क्षेत्र में अपने आप को एक नए रास्ते पर ले जा करके सफलता प्राप्त करने को देख रही है। तो आज के सेशन में हम लोग जानेंगे स्टार्टअप के बारे में, भारत में जो स्टार्टअप इकोसिस्टम है उसकी शुरुआत कब से हुई, कैसे हुई और भारत सरकार के द्वारा जो स्टार्टअप इंडिया जैसे इनिशिएटिव लाए गए हैं उसका असर अब अगर हम देखें सात से आठ साल के बाद क्या हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और सबसे पहले नजर डालते हैं what is India's progress in the area of startups. तो दोस्तों अगर हम भारत में स्टार्टअप की ग्रोथ स्टोरी की बात करें तो 15 अगस्त 2015 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लाल किले के प्राचीर से स्टार्टअप्स को मोटिवेट करने के लिए या स्टार्टअप्स को सपोर्ट करने के लिए हमारा पहल शुरू की गई थी। और इसी कड़ी में हमारा 16 जनवरी 2016 को भारत सरकार के द्वारा स्टार्टअप इंडिया को लॉन्च किया गया था, जो कि हमारा DPIIT यानी कि department for promotion of internal trade के अंतर्गत, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत आता है, हमारा काम करता है। तो ये जो स्टार्टअप इंडिया मिशन है ये भारत में युवाओं को नौकरी लेने वाला नहीं बल्कि नौकरी देने वाला बनाने के लिए काम करता है, यानी कि आप जॉब सीकर नहीं जॉब गिवर बने। और इसी प्रयास से हमारे देश भारत जो है वर्तमान में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हमारा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन गया है। अगर हम वर्तमान की आंकड़ों को देखें जो हाल ही में हमारे वाणिज्य मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के द्वारा जो जारी किए गए थे, उसके अनुसार अगर हम भारत में देखें तो भारत में लगभग हमारे एक लाख से अधिक स्टार्टअप्स वर्तमान में काम कर रहे हैं। और उस कड़ी में अगर हम देखें तो ऐसे स्टार्टअप्स भी हैं जो आगे चल कर के हमारे यूनिकॉर्न बने हैं। यानी कि अगर हम 2015 के बाद से स्टार्टअप्स की ग्रोथ स्टोरी को देखें तो इसको हम बिग इंडियन स्टार्टअप बूम भी कह सकते हैं, क्योंकि लगभग 110 से अधिक स्टार्टअप्स हमारे अभी यूनिकॉर्न कंपनीज भी बन गए हैं। तो दो जो हमारे भारत की the great Indian startup boom है उसकी शुरुआत, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे देश में जो इंटरप्रेन्योरियल इकोसिस्टम है उसको बढ़ावा देने के लिए की गई, ताकि जो भी एक आम व्यक्ति जो किसी भी बिजनेस के बारे में जिसके पास कुछ यूनिक आइडिया है उसको वो अमली जामा पहना सके।
तो हमारे देश में जो स्टार्टअप की ग्रोथ स्टोरी है दोस्तों, अभी तक हमारी जो पिछले एक दशक की कहानी है वो हमारी क्या है, मेजर सिटीज़ या मेट्रो सिटीज़ तक है। यानी कि अगर हम कोई भी स्टार्टअप्स को देखें तो वो मुंबई, दिल्ली, बैंगलोर, हैदराबाद या मेट्रो सिटीज़ तक है। लेकिन जब से हमारे देश में स्टार्टअप कल्चर बढ़ा है और कई ऐसे प्रोग्राम जो टीवी पे टेलीकास्ट हुए हैं जैसे शार्क टैंक इंडिया, उसके बाद से हमारे युवाओं के अंदर एक मोटिवेशन आया है कि हाँ हमसे भी हो सकता है या हमारे आइडियाज़ भी हम अपने आप को रियलिटी में बदल सकते हैं। तो भारत में हमारा जो प्रोग्रेस हुआ है ये कई देशों को के लिए एक केस स्टडी भी है, क्योंकि सरकार के द्वारा एक अनुकूल यहाँ पर वातावरण बनाया गया है। लेकिन जो आज का हमारा हिंदू का एडिटोरियल है उसके अंदर हम लोग डीप स्टार्टअप की बात कर रहे हैं। ये डीप स्टार्टअप हमारे नॉर्मल स्टार्टअप से कैसे अलग हैं, आइए पहले इसको समझते हैं, फिर इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। अगर हम भारत में करंटली देखें, यानी कि वर्तमान की परिस्थितियों को देखें, तो हमारे देश में जितने भी स्टार्टअप्स हैं वो या तो हमारे किसी ना किसी कंज्यूमर इंटरनेट या फिर ई कॉमर्स सेक्टर से जुड़े हुए हैं। जैसे अगर आप देखोगे स्विगी, ओला, उबर या फिर बड़ी बड़ी एडटेक जाइंट्स जैसे BYJU'S हो गया, अनअकैडमी हो गया या फिजिक्स वाला हो गया, ये सब भी क्या है हमारे स्टार्टअप्स थे जो कि हमारे इसी दौरान हमारे बड़े हुए और आज चल करके कई कंपनियां हमारी यूनिकॉर्न्स भी बनी हैं। तो ये जो हमारी कंपनियां थी आमतौर पर हमारा सेफ जोन में प्ले करती थी। क्या होता है सेफ जोन, आइए समझते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कोई भी स्टार्टअप्स की, तो अगर मान लीजिए मुझे कोई व्यापार शुरू करना है या मेरे पास कोई यूनिक आइडिया है, तो मैं चाहूँगा कि मैं ऐसे व्यापार में या ऐसे उद्योग में निवेश करूं जहां पर मुझे रिटर्न या फिर मेरा जेस्टेशन पीरियड यानी कि मेरे जो मूल्य लगा हुआ है वो हमारा क्या है, हमारा मुनाफे में या फिर हमारा रेवेन्यू में कन्वर्ट होना बहुत जल्दी हो। जैसे अगर मान लीजिए मेरे पास 20-25 लाख रुपए हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं कोई ऐसी रेस्टोरेंट की फूड चेन खोल लूं या एक एडटेक कंपनी खोल लूं जो कि क्या है महीने दो महीने के अंदर या फिर कुछ लिमिटेड स्टाफ के साथ मैं उसको क्या है प्रोडक्ट को लॉन्च करूं और कंज्यूमर से मैं क्या है उनकी आवश्यकताओं के अनुसार उनसे क्या है कमाई कर सकूं। जैसे कि अगर हम एडटेक कंपनियों के एग्जाम्पल देखें तो सपोज अगर मैं एक एडटेक कंपनी खोलता हूं तो मुझे पता है कि आज के समय में हमारे जो एग्जाम्स आ रहे हैं उसमें स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट क्या है बेसिकली। तो अगर मैंने कोर्स उनके लिए बना दिए तो ऐसे में मैं स्टूडेंट तक पहुंचना मेरे लिए आसान होगा और मेरा रिटर्न या रेवेन्यू मॉडल भी क्या होगा, बहुत आसानी से मेरा जो लागत है या मैंने जो निवेश किया है वो मुझे आसानी से मिलेगा। लेकिन अब हमारे देश में जो युवा है वो ऐसे रिस्क टेकिंग या फिर अगर हम बात करें डीप टेक कंपनियों की तरफ फोकस कर रहे हैं जिनका जेस्टेशन पीरियड भी लंबा होता है और जहां पर हमारा बहुत बड़ा जोखिम भी इन्वॉल्व होता है। अगर हम यहां पर देखें भारत में तो ये डीप टेक स्टार्टअप क्या हैं? अगर हम डीप टेक स्टार्टअप्स को देखें तो ये हमारे <coughs> सॉरी ये वो स्टार्टअप्स हैं जहां पर हम लोग आने वाली जो टेक्नोलॉजीज़ हैं, जैसे कि कोई इमर्जिंग टेक्नोलॉजी हो, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया या फिर इमोशनल इंटेलिजेंस हो गया, या फिर अगर हाल ही में आपने देखा होगा कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा चैट जीटीपी को लॉन्च किया गया है, या फिर टेस्ला अपना ट्रुथ जीटीपी को लेकर के आया है। तो ये सब वो स्टार्टअप्स हैं जहां पर इन कंपनियों में शुरू में ही निवेश किया था कि हम कोई ऐसी रियल टाइम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे लोगों की जिससे कि उनके जीवन को हम आसान बना सकें, या फिर हमारे जो एक आम व्यक्ति हैं उसकी जो भी समस्याएं हैं उसका हम समाधान करें। लेकिन हमारे जो नॉर्मल स्टार्टअप्स और डीप स्टार्टअप्स में सबसे बड़ी जो चुनौती होती है कि डीप स्टार्टअप्स में हमारा निवेश भी ज़्यादा होता है और फेलियर का चांस भी क्या है, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इनका मॉडल सफल होगा कि नहीं होगा ये हमारा वक्त बताता है। क्योंकि अगर हम आज की टेक्नोलॉजी को देखें, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, रोबोटिक्स हो, बायोटेक्नोलॉजी हो, ड्रोन हो या डिफेंस का सेक्टर हो, ये सब हमारे क्या करते हैं, यहाँ पर हमारा कोई भी स्टार्टअप अगर आता है तो वो यहाँ पर उन तकनीक को या टेक्नोलॉजी को लाने का प्रयास करता है जिससे कि हमारी जो ज़रूरतें हैं या मांग है उसको हम आसानी के साथ पूरा कर सकें। तो भारत में अगर आप देखोगे तो कोई भी बड़े जो उद्योगपति हैं या बड़े व्यापारी हैं, जैसे अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर किसी भी उद्योगपति को देखें कि टाटा, अदानी, अंबानी जैसे बड़े उद्योगपतियों को देखें, तो ये सब उद्योगपति आमतौर पर ऐसे स्टार्टअप्स में निवेश करने से डरते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे में इनका फेलियर होने का चांस ज़्यादा है और ऐसे में मार्केट में इनकी रेपुटेशन पे बात आती है। लेकिन अगर हम अन्य देशों को देखें, जैसे यूएस को या चाइना को देखें, तो वहाँ के जो बड़े उद्योग घराने हैं वो आमतौर पर ऐसे स्टार्टअप्स में निवेश भी करते हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको एग्जाम्पल बताया कि माइक्रोसॉफ्ट का जो चैट जीटीपी आया है, तो जैसे ही वो हमारा लॉन्च हुआ है तो अब आपको पता ही है कि वो कितना बड़ा एक हमारा सेंसेशन बन गया है इंटरनेट पर। बहुत सारे लोग इसके पेड सब्सक्रिप्शन के लिए या फिर इसको पे करके इसकी सेवाएं लेना चाह रहे हैं। तो ऐसे में जब हमारा कोई भी मॉडल सफल हो जाता है तो उसको अपनाना आसान होता है। लेकिन जब शुरुआती जो चुनौतियां होती हैं कि कोई भी इनोवेशन या टेक्नोलॉजी को जब हम ले करके आते हैं, उस पर एक्सपेरिमेंट करते हैं, उस पर प्रैक्टिकल करते हैं, तो वो सफल होगा या विफल, इससे भी कंपनी की साख पर बात आती है। तो ऐसे में अगर हम देखें तो भारत के अंदर हमारे जो स्टार्टअप्स हैं जो इस क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है कि कोई बड़ा ब्रांड या कंपनी उनका साथ नहीं देती। लेकिन इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि भारत के अंदर हमारे कई ऐसे शैक्षिक संस्थान हैं, जैसे कि आईआईटी मद्रास हो गया, यानी कि या फिर एनएसीएल हो गया, इन्होंने भी हमारा कई स्टार्टअप्स के लिए इंक्यूबेशन सेंटर्स खोले हैं, जिसके माध्यम से ये उनको वो सभी इन्वायरमेंट या फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं जिससे कि इनको जो भी अपने मॉडल्स को या जो भी इनका इनोवेशन है उसको टेस्ट करना है, उसको ये बहुत आसानी से कर सकते हैं।
अगर हम हाल ही में बिजनेस टुडे की एक रिपोर्ट को देखें तो भारत में हमारे डीप टेक सेक्टर में स्टार्टअप्स की संख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। जैसे अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में देखें तो लगभग 1900 से अधिक हमारे पास क्या है, नए स्टार्टअप्स इस क्षेत्र में कोई ना कोई एक्सपेरिमेंट या फिर कोई ना कोई नए प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। या फिर हम बिग डेटा एनालिटिक्स को देखें तो यहाँ पर भी हमारे 570 से अधिक के करीब स्टार्टअप्स हैं। इंटरनेट ऑफ थिंग्स को देखें, लगभग 560 प्लस यहाँ पर स्टार्टअप्स हैं। ब्लॉकचेन को देखें तो 240 से अधिक स्टार्टअप्स हैं। एआर और वीआर को देखें तो यहाँ पर भी 210 से अधिक स्टार्टअप्स हैं। तो अगर हम यहाँ पर विभिन्न हमारे डीप टेक्नोलॉजी को देखें, जहाँ पर हम प्रौद्योगिकी के उन क्षेत्रों पे काम कर रहे हैं जो हम ही, हम मानव के लिए क्या है, बिल्कुल नहीं है और आने वाली पीढ़ी या आने वाले जनरेशन के लिए एक वरदान साबित होगी, तो ये हमारा क्या है, वो टेक सेक्टर है। अब ऐसे जो स्टार्टअप्स हैं इनके कुछ एडवांटेजेस भी हैं। मान लीजिए अगर भारत की कोई कंपनी ऐसे ही कोई टेक स्टार्टअप में सक्सेसफुल होती है, या चैट जीटीपी या ट्रुथ जीटीपी या गूगल के हमारे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्लेटफॉर्म को बना पाती है, तो इससे हमारे देश को काफ़ी बड़ा फ़ायदा होगा। क्योंकि अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर ये लोग हमारे जो रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस करते हैं। जैसे आज के समय हमारे पास समय का, का कमी है या समय की प्रबंधन का अभाव है, तो ऐसे में अगर हमारे पास कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो जो हमारे बिहाफ पर हमारी जो भी ड्राफ्टिंग है लेटर्स की या ऑफिशियल मेल्स वगैरह हैं या कोई भी ऑफिशियल प्रोजेक्ट है उसको बना देंगे, तो उससे क्या होगा, कहीं ना कहीं हमें मदद मिलेगी। तो ऐसे ही हमारे जो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स है उनको रिजॉल्व करता है। या फिर अगर मेडिकल साइंस में आप देखिए, ऐसा कोई हम टेक्नोलॉजी विकसित करें जिससे कि कोई भी बीमारी या किसी भी प्रकार का वायरस फैल रहा है उसको हम अर्ली डिटेक्ट कर सकें या फिर उसकी जानकारी हम एकत्रित कर सकें, तो ये सब हमारा क्या है, रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स है जो आज के ज़माने में हमारे सामने हैं, लेकिन भविष्य में हम इसके समाधान की तलाश कर रहे हैं। जैसे अगर आप देखिए, आज से 25 साल या 30 साल पहले अगर आपसे कोई कहता कि हम मोबाइल फ़ोन का स्रोत कर रहे हैं, भविष्य में हम बिना किसी व्यक्ति के नज़दीक रह करके हज़ारों किलोमीटर दूर भी रियल टाइम में उससे बात कर पाएंगे, तो शायद लोग हंसते या उस पर निवेश करने से कतराते। लेकिन आज के समय, आज एक देखिए मोबाइल फ़ोन हमारा क्या है, वरदान है हमारे लिए। तो इसीलिए हमारी जो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हैं इसको सॉल्व करने के लिए ये टेक कंपनियां काम कर रही हैं। इसके अलावा ये हमारे नए उद्योगों को भी विकसित कर रहा है, यानी कि इससे हमारे नई इंडस्ट्रीज क्रिएट हो रही हैं।
अगर हम अर्थव्यवस्था में देखें तो हमारे पास प्रमुख तौर पर तीन क्षेत्र हैं, प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीयक क्षेत्र। लेकिन अगर हम डीप टेक्नोलॉजी को देखें तो यहाँ पर हमारे पास इंडस्ट्रीज़ का एक नया आयाम निकल रहा है, क्योंकि उद्योगों में भी अगर हम देखें तो हमारे पास बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर्स हैं, तो उसमें ये हमारे लिए क्या है, एक नया सेक्टर को क्रिएट कर रहा है जिसमें इंडस्ट्रीज़ हमारे नए-नए प्रोजेक्ट्स को, नए-नए इनोवेशंस को लेकर के आ रही हैं। इसके अलावा ये हमारे नवाचार को भी बढ़ावा देगा, क्योंकि जैसे-जैसे हमारी नई टेक्नोलॉजीज आएंगी तो इससे हमारा क्या है, इनोवेशन भी निकल करके आएगा और हमारी जो सोच है उसको हम यहाँ पर रियलिटी में बदल पाएंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारा इन्वेस्टमेंट को इनकरेज करेगा, यानी कि अगर हम इस स्टार्टअप्स को देखें तो अगर ऐसा कोई एक स्टार्टअप या दो स्टार्टअप सफल होते हैं तो ऐसे में हमारे जो निवेशक हैं या फिर जो भी इन्वेस्ट करना चाहता है इन कंपनी में वो इन्वेस्ट करेगा। क्योंकि अभी अगर आपने देखा होगा तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि भारत में जो बड़ी कंपनियां हैं ऐसे स्टार्टअप्स में हाथ डालने से या निवेश करने से कतराती हैं। क्यों? क्योंकि इससे फेलियर होने से उनका पैसा तो डूबता है, इसके अलावा उनका बाज़ार में जो वैल्यू है या मार्केट में जो उनका नाम है उस पर भी साख लगता है। लेकिन अगर ऐसे स्टार्टअप्स हमारे आगे आएंगे, ऐसे इनोवेशंस हमारे रियलिटी में बदलेंगे, तो ऐसे में आगे चल करके इन कंपनियों को हमारा ऐसे स्टार्टअप्स में अर्ली फेजेस में इन्वेस्ट करने में दिक्कत नहीं होगी। और अगर अर्ली फेज में ऐसे स्टार्टअप्स में हम इन्वेस्ट कर देते हैं तो ऐसे में इन स्टार्टअप्स को जो भी कैपिटल यानी कि पूंजी का अभाव से जूझना पड़ता है या फिर जो भी हमारे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में खर्च करना पड़ता है उसका भी बोझ इन पर उतना नहीं पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर हमारी टेक्नोलॉजी का रिस्क भी है, यानी कि अगर हम इन स्टार्टअप्स में देखें तो यहाँ पर हमारी जो वर्तमान की टेक्नोलॉजीज़ हैं उनको भी ये हमारा क्या है, प्रभावित करता है। क्योंकि अभी आप देखोगे तो चैट जीटीपी या फिर अन्य प्रकार के जो भी हमारे deep tech startups हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गई या इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, ये हमारी टेक्नोलॉजीज़ को दिन प्रतिदिन क्या कर रहा है, नए लेवल तक लेकर के जा रहा है। और इसके साथ साथ हमारे पेटेंट में भी इजाफा होगा, क्योंकि अगर भारत में कोई भी हमारा deep tech startup किसी भी नए इनोवेशन को बनाएगा तो उसके लिए पेटेंट करवाना हमारे देश के लिए एक अच्छी बात है, क्योंकि उससे हमें रॉयल्टी और अन्य प्रकार के जो भी फ़ायदे हैं वो भी मिलेंगे और इससे देश का भी नाम होगा और हमारी इकोनॉमी को एक नए सेक्टर की ग्रोथ में देखने को मिलेगा भी, और इससे हमारी इकोनॉमी भी बूम करेगी। क्योंकि हमारे देश की सरकार का जो लक्ष्य है कि हम 2025-26 तक अपनी अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन लेकर के जाएंगे, तो उससे हमारा क्या है, देश की इकोनॉमी को भी क्या है, बूस्ट मिलेगा।
अब अगर हम भारत में वर्तमान में देखें तो हमारे देश में कोई भी राज्य सरकार या केंद्र सरकार किसी भी डीप टेक स्टार्टअप में निवेश करने से कतराती है। क्यों? क्योंकि ये एक जोखिम का काम है और ऐसे में अगर हमारा प्रोजेक्ट विफल होता है तो सरकार को भी हमारी विपक्ष की या फिर हमारे सरकार को भी क्रिटिसाइज होता है कि हम ऐसे क्षेत्र में निवेश कर रहे हैं जिसका कोई भविष्य भी अभी सुनिश्चित नहीं है। यानी कि अगर मैं आपसे बात करूं या मैं आपसे कहूं कि अच्छा आप मुझे पाँच हज़ार करोड़ रुपए दो तो मैं भविष्य में उड़ने वाली गाड़ी बनाना चाहता हूं या भविष्य में एक ऐसी मशीन बनाना चाहता हूं जहां पर आप जाइए तो दुनिया के किसी कोने में विद इन सेकेंड्स आप वहां पर प्रकट हो जाएंगे। तो आप भी हंसोगे कि सर ये क्या चीज़ है, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। तो इसी प्रकार अगर हमारी सरकारों को देखें तो सरकार भी अभी क्या है, इसको लेकर के इतना जागरूक नहीं है और सरकार भी ऐसे जोखिम को लेने से क्या है, कतराती है। लेकिन अगर हम अपने देश में बात करें तो आईआईटी मद्रास के द्वारा एक रिसर्च पार्क की स्थापना की गई है, जहां पर इन्होंने ऐसे ही 200 डीप टेक स्टार्टअप कंपनीज की को इंक्यूबेट किया है, यानी कि उनको वो सभी वैल्यूएबल साधन संसाधन उपलब्ध कराए हैं जो कि क्या है, इनकी ग्रोथ स्टोरी को हमारा बिल्डअप करेंगे। तो अगर हम इन 200 स्टार्टअप कंपनी की बात करें तो लगभग 50,000 करोड़ की इसकी वैल्यूएशन है। इसके अलावा अगर हम देखें तो भारत में सी कैंप और national chemical laboratory venture centres जैसे हमारे जो संस्थान हैं, यहाँ पर भी लगभग साढ़े पाँच सौ करोड़ तक के वैल्यूएशन की कंपनियाँ हमारी यहाँ पर काम कर रही हैं। तो भारत में हमारा वो सभी इंक्यूबेशन या बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि हमारे डीप टेक कंपनीज को चाहिए अपने आप को ग्रो करने के लिए या अपने आप को बढ़ावा देने के लिए, वो सब हमारे देश के संस्थान यहाँ पर उपलब्ध करा रहे हैं। इसके अलावा अगर हम इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो बड़े-बड़े उद्योग भी अब हमारे क्या है, डीप टेक स्टार्टअप्स में हमारा इंक्लाइंड है निवेश करने के लिए। और अगर कोई डीप टेक कंपनी हमारी सफल होती है तो इनको भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हमारी एक्वायर करने से चूकती नहीं हैं। जैसे अगर मान लीजिए कोई डीप टेक हमारी स्टार्टअप है, वो सफल हो गई, उसका प्रोटोटाइप हमारा क्या है, रियलिटी में बदल गया, तो ऐसे में रिलायंस, अदानी, टाटा ग्रुप या कोई भी समूह इनको खरीदने में या इनको एक्वायर करने में देरी नहीं करता। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि ये मॉडल सफल हो चुका है, तो इससे हमारा क्या है, रेवेन्यू जनरेट होगा। इसके अलावा ये ट्रेंड हमारा जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और इसका उदाहरण अगर आप देखेंगे तो हाल ही में टाटा समूह ने हमारा संख्या नामक एक डीप टेक स्टार्टअप को यहाँ पर क्या है, हमारा एक्वायर किया है। इसके अलावा तेजस नेटवर्क को भी एक्वायर किया है।
इसके अलावा अगर हम रिलायंस की बात करें तो उन्होंने हाल ही में हमारा फरेडियन को यहाँ पर एक्वायर किया है। और वहीं पर अगर हम हीरो मोटोकॉर्प की बात करें तो उन्होंने एथर मोटर जो कि हमारे इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने की कंपनी है उसको हाल ही में एक्वायर किया है। तो ये हमारा जो आर्टिकल है ये इसी डीप टेक टेक्नोलॉजी के इकोसिस्टम की बात करता है, जहां पर भारत में बहुत तेज़ी के साथ हमारे जो नए एंटरप्रेन्योर हैं इस सेक्टर में रिस्क ले रहे हैं, जिससे कि हम इन समस्याओं का समाधान करके भारत की अर्थव्यवस्था में एक नई इंडस्ट्री को जन्म दे सकें। तो ये सब तो हमारा आर्टिकल की बात करता है, लेकिन हमारा सरकार का भी दायित्व है कि इन स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए या इनको ग्रूम करने के लिए या इनको सही मंच जिसकी ये हकदार हैं वो दे सकें, तो उसके लिए हमारे वे फॉरवर्ड्स क्या होने चाहिए। तो भारत सरकार को यहाँ पर हमारा स्टार्टअप 2.0 को शुरू करना चाहिए, जिसमें हमारे खास तौर पे ये डीप टेक स्टार्टअप जो कंपनियां हैं उसको यहाँ पर बढ़ावा देना चाहिए, जिससे कि यहाँ पर इनके लिए एक क्या है, एक हमारा सकारात्मक माहौल बने। इसके अलावा भारत में हमारी जो डोमेस्टिकली डेवलप्ड टेक्नोलॉजी हैं उसके एडॉप्शन पे ध्यान देना चाहिए, जिससे कि हमारे जो नए इनोवेटर्स हैं उनको भी यहाँ पर क्या है, मोटिवेशन मिले कि हमारी जो डोमेस्टिकली डेवलप्ड टेक्नोलॉजीज़ हैं, यानी कि हमारे घर में जो विकसित की गई तकनीक है उसको एक प्रकार का प्रोत्साहन मिल रहा है। और सरकार को सिडबी जैसे संस्थान या फिर अन्य हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के साथ मिलकर के यहाँ पर इनको कैपिटल फंड भी पहुँचाना चाहिए, जिससे कि ये लोग रिस्क फ्री कैपिटल के साथ अपने इनोवेशन पर या अपनी टेक्नोलॉजी की ग्रोथ पर काम कर सकें। तो ये हमारा आज का हिंदू का एडिटोरियल था, जिसमें हमने डीप टेक की जो इंडस्ट्रीज़ हैं भारत में, जो रिस्क टेकिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, उसकी ग्रोथ स्टोरी और करंट प्रोग्रेस की चर्चा की। Thank you and keep learning.